हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको पौष के महीने में शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी, जिसे पौष पुत्रदा एकादशी कहा जाता है, इसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पौष के महीने में शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को पौष पुत्रदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस बार ये एकादशी 13 जनवरी को आ रही है। ये साल 2022 की पहली एकादशी होगी। एकादशी के व्रत को शास्त्रों में बहुत पुण्यदायी और श्रेष्ठ व्रतों में से एक माना गया है। हर हर माह में दो एकादशी होती हैं। सभी एकादशी भगवान विष्णु को समर्पित हैं और सभी एकादशियों के नाम और महत्व अलग-अलग होते हैं। दोस्तों, पुत्रदा एकादशी साल में दो बार आती है, एक पौष के महीने में, दूसरी श्रावण माह में। पौष के महीने की शुक्ल पक्ष की एकादशी को पौष पुत्रदा एकादशी कहा जाता है। ये व्रत संतान प्राप्ति की कामना करने वाले लोगों के लिए अत्यंत उत्तम माना गया है। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि इस व्रत को रखने के नियम क्या हैं। यह व्रत दो प्रकार से रखा जाता है, निर्जला और फलाहारी या जलीय व्रत। माना जाता है कि सामान्यतः निर्जला व्रत पूर्ण रूप से स्वस्थ व्यक्ति को ही रखना चाहिए। इसके तहत व्रत से एक दिन पहले सात्विक भोजन करना चाहिए। प्रातःकाल स्नान के बाद व्रत का संकल्प लें। इसके बाद गंगाजल, तुलसी दल, तिल, फूल, पंचराम पंचामृत से विष्णु भगवान की पूजा करें। व्रत के अगले दिन किसी जरूरतमंद व्यक्ति को भोजन कराएं और दान दक्षिणा देकर व्रत का पारण करें। इस व्रत को निर्जला यानी बिना जल के किया जाता है। यदि विशेष परिस्थितियों में व्रती की क्षमता नहीं है तो संध्या में शाम के टाइम दीपदान के पश्चात फलाहार किया जा सकता है, जिसे फलाहार व्रत कहा जाएगा। दोस्तों, अब मैं बताता हूँ ये खास क्यों है निसंतान दंपतियों के लिए। एकादशी तिथियों में पुत्रदा एकादशी का भी विशेष स्थान है। निसंतान दंपतियों के लिए यह व्रत एक बहुत महत्व रखता है। यह व्रत संतान प्राप्ति और संतान संतान उन्नति की कामना के लिए किया जाता है। माना जाता है कि जो भी व्यक्ति पूरी श्रद्धा, नियम और विधि विधान से पुत्रदा एकादशी का व्रत रख करते हैं, उन्हें योग्य संतान की प्राप्ति होती है।
इसी कारण से पुत्रदा एकादशी इस व्रत को कहा जाता है। पौष माह में पड़ने के कारण इसे पौष पुत्रदा एकादशी कहते हैं। इसकी विधि बताता हूँ अब मैं आपको। पौष पुत्रदा एकादशी के दिन श्रद्धा पूर्वक भगवान विष्णु का पूजन किया जाता है। इस व्रत की विधि इस प्रकार है। पहले पौष पुत्रदा एकादशी का व्रत रखने वाले श्रद्धालुओं को व्रत से पूर्व दसवीं के दिन एक समय सात्विक भोजन ग्रहण करना चाहिए। व्रती को संयमित और ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। हर एकादशी तिथि की तरह पौष पुत्रदा एकादशी व्रत के नियम भी दसवीं तिथि से ही आरंभ हो जाते हैं। इसलिए यदि आप एकादशी का व्रत करने जा रहे हैं तो दसवीं तिथि को दूसरे पहर पहर के भोजन करने के बाद सूर्यास्त के बाद भोजन ना करें। प्रातःकाल स्नान के बाद व्रत का संकल्प लेकर भगवान का ध्यान करें। गंगा जल, तुलसी दल, तिल, फूल, पंचामृत से भगवान नारायण की पूजा पूजा करनी चाहिए। इस व्रत में रखने वाले बिना जल के रहना चाहिए। यदि व्रती चाहे तो संध्या काल में दीपदान के पश्चात फलाहार कर सकते हैं। व्रत के अगले दिन द्वादशी पर किसी जरूरतमंद व्यक्ति या ब्राह्मण को भोजन कराकर दान दक्षिणा देकर व्रत का पारण करना चाहिए। संतान कामना के लिए इस भगवान कृष्ण के बाल स्वरूप की भी पूजा की जाती है इस दिन। इसके लिए प्रातःकाल पति पत्नी को संयुक्त रूप से श्री कृष्ण की उपासना करनी चाहिए। उन्हें पीले फूल पीले फूल जो बताया मैंने आपको, तुलसी दल और पंचामृत अर्पित करें। इसके बाद संतान गोपाल मंत्र का जप करें। मंत्र जाप के बाद पति पत्नी संयुक्त रूप से प्रसाद ग्रहण करें। एकादशी के दिन भगवान कृष्ण को पंचामृत का भोग लगाएं। दोस्तों, अब मैं बताता हूं इस व्रत से जुड़ी कथा के बारे में। भद्रावती राज्य में सुकेतुमान नाम का राज्य राजा राज्य करता था। उसकी पत्नी शैव्या थी। राजा के पास सब कुछ था, सिर्फ संतान नहीं थी। ऐसे में राजा और रानी उदास और चिंतित रहा करते थे। राजा के मन में पिंडदान की चिंता सताने लगी। संतान की चिंता में राजा का मन बहुत ही व्याकुल रहता था। इसके कारण वो राजपाट भी ठीक से नहीं संभाल पा रहे थे। इसलिए एक दिन वो राजपाट छोड़कर जंगल की ओर चले गए। राजा को जंगल में पक्षी और जानवर दिखाई दिए। राजा के मन में बुरे विचार आने लगे। इसके बाद राजा दुखी होकर एक तालाब किनारे बैठ गए।
तालाब के किनारे ऋषि मुनियों के आश्रम बने हुए थे। राजा आश्रम में गए और अपने मन की चिंता मुनियों को बताई। राजा की चिंता मुनि सुनकर मुनि ने कहा कि आप नियम पूर्वक पुत्रदा एकादशी का व्रत रखें। राजा ने मुनियों की बात मानकर पुत्रदा एकादशी का पूरी निष्ठा और नियम के साथ व्रत रखा और द्वादशी को इसका विधि विधान से पारण किया। इसके फलरूप फलस्वरूप रानी ने कुछ दिनों बाद गर्भ धारण कर लिया और नौ बाद नौ महीने बाद राजा को पुत्र की प्राप्ति हुई। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको पुत्रदा एकादशी के बारे में पूरी जानकारी दे दी होगी। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि साल में दो पुत्रदा एकादशी आती हैं, तो मैंने आपको ये जो पौष माह में पुत्रदा एकादशी आती है, जो इस बार तेरह जनवरी की है, इसके बारे में ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में दी है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को जानकारी वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह से शेयर करें ताकि सबको ये जानकारी मिल सके। और कमेंट बॉक्स में दोस्तों आप लोगों को वीडियो कैसी लगी बताएं। और दोस्तों जो भी आप लोग इस एकादशी के बारे में कहना चाहते हैं आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं। और दोस्तों इसी के साथ यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।